नमस्कार किसान साथियों, agro jtx Maniram में आपका स्वागत है। मैं Maniram सिहाग आज आपको बताऊंगा खजूर की खेती के बारे में कि कौन कौन सी किस्मों को अपनाएं, इसके लिए उपयुक्त जलवायु क्या है, इसके लिए उपयुक्त मृदा क्या है तथा इसके रोग व कीटों की रोकथाम कैसे करें। तो इसलिए वीडियो के अंत तक हमारे साथ ज़रूर बने रहें। खजूर एक कम पानी चाहने वाला और अधिक गर्मी में पनपने वाला फल है। इसकी खेती लवणीय पानी में भी आसानी से की जा सकती है तथा जिन स्थानों की मृदा लवणीय है वहाँ पर भी आसानी से की जा सकती है, जिसके कारण यह rajasthan के थार मरुस्थल के लिए सबसे उपयुक्त फल है। rajasthan में इसकी खेती कुछ साल पहले से ही की जाने लगी है। इराक, सऊदी अरब, ईरान आदि में इसकी खेती बहुत प्राचीन समय से बहुत बड़े व्यवसाय के तौर पर की जाती आ रही है। वहाँ से भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के क्षेत्रीय केंद्र अबोहर द्वारा कुछ व्यावसायिक किस्मों के पौधे मंगवाए गए थे। उसके बाद खजूर के सकरस का आयात शुरू किया गया। खजूर एक ऐसा पेड़ है जिसके फलों को पूरी तरह से पकने के लिए लंबे समय तक शुष्क गर्मी की आवश्यकता होती है। लंबे समय तक बादल छाए रहने से और हल्की बूंदाबांदी होने के कारण इसके फलों को अधिक नुकसान पहुंचता है। इसके फूल आने से पहले फल पकने के मध्य की समय अवधि का औसत तापमान कम से कम एक महीने के लिए 25 डिग्री सेंटीग्रेड तक या इससे अधिक होना चाहिए। जोधपुर में टिश्यू कल्चर प्रयोगशाला की स्थापना सन 2009 में की गई थी, जिसने 2012 में टिश्यू कल्चर खजूर की खेती करना शुरू कर दिया था। वहां से आप टिश्यू कल्चर पौधे भी प्राप्त कर सकते हैं। वर्तमान में rajasthan में खजूर की सात किस्मों को उगाया जाता है। बरही, खुनेजी, खलास, मेदुल, खदावी और जामली। इसमें से बरही किस्म की खेती है वो एक बहुत ही बड़े क्षेत्र पर की जाती आ रही है। टिश्यू कल्चर तकनीकी से खेती करने वाले किसानों को सन 2014-15 में 90% तक अनुदान दिया गया था और जिसे अब घटाकर 2015-16 से किसानों को लगभग 75% अनुदान दिया जाता आ रहा है, या फिर तीन लाख बारह हज़ार चार सौ पचास रुपये प्रति हेक्टेयर के हिसाब से दिए जाते हैं। खजूर का पौधा कम से कम 40 वर्षों तक फल देता है, इसलिए इसके पौधों को उचित फासले या दूरी पर लगाना बहुत आवश्यक है। प्राय कतार से कतार व पौधे से पौधे के बीच की दूरी है वो 8 मीटर रखी जाती है, जिससे पौधे का फैलाव भी अच्छा होता है तथा पौधे के बीच में की जाने वाली कृषि क्रियाएं भी सुगमतापूर्वक होती है। तो इस प्रकार एक हेक्टेयर में एक सौ छप्पन पौधे लगाए जा सकते हैं।
खजूर एकलिंगी पेड़ होने से नर व मादा पुष्प अलग अलग पेड़ों पर आते हैं, इसलिए खेत में परागण के लिए पाँच से दस परसेंट नर पौधे लगाना अति आवश्यक है। खजूर में परागण हाथों से करवाया जाता है। नर पौधे से परागण या पाउडर को लेकर मादा पुष्प के फूलों पर छिड़काव किया जाता है। खजूर के पौधे लगाने के लिए एक मीटर लंबा, एक मीटर चौड़ा व एक मीटर गहरा गड्ढा पौधा लगाने के एक माह पहले खोद लेना चाहिए। गड्ढों में ऊपर की मिट्टी तथा 20 किलोग्राम सड़ी हुई गोबर की खाद, डेढ़ किलो सिंगल सुपर फास्फेट और 250 ग्राम क्यूनालफोस आदि सभी को मिलाकर गड्ढे को भर देना चाहिए। पौधे लगाने से पहले गड्ढे में पानी देना चाहिए ताकि मिट्टी अच्छी तरह से बैठ जाए। पौधे लगाते समय ध्यान रखना चाहिए कि पौधे का बल्ब या सकरस है उसका तीन पॉइंट चार परसेंट हिस्सा ही मिट्टी के अंदर रहना चाहिए और ध्यान रहे कि क्राउन मिट्टी में नहीं दबे। उसके बाद पौधे को अच्छी तरह से सिंचाई कर देनी चाहिए। मिट्टी की संरचना एवं जल धारण क्षमता सिंचाई की आवश्यकता को बहुत ही हद तक प्रभावित करती है। बलुई भूमि या रेतीली भूमि में सिंचाई की आवश्यकता दोमट भूमि या चिकनी भूमि की अपेक्षा बहुत अधिक होती है। खजूर के पौधे में समुचित वानस्पतिक वृद्धि एवं फल प्राप्त करने के लिए भूमि में दो मीटर तक नमी रहनी चाहिए। टिश्यू कल्चर या ऊतक संवर्धन से तैयार पौधों में ड्रिप पद्धति से नियमित रूप से सिंचाई देना आवश्यक है। अब बात आती है हम खजूर के अंदर खाद व उर्वरक कैसे दें। खजूर के एक से चार वर्ष के पौधों को प्रतिवर्ष 260 ग्राम नाइट्रोजन, 140 ग्राम फास्फोरस, 540 ग्राम पोटास देना जरूरी होता है। इसके साथ साथ अगस्त सितंबर माह में 25 से 30 किलो सड़ी हुई गोबर की खाद भी देनी चाहिए। पाँच वर्ष से अधिक आयु के खजूर के पौधों में प्रतिवर्ष 40 से 50 ग्राम सड़ी हुई गोबर की खाद प्रति पौधा के दर से अगस्त सितंबर के माह में देवे। इसके अतिरिक्त 650 ग्राम नाइट्रोजन, 650 ग्राम फास्फोरस और 870 ग्राम पोटास प्रति पौधे को देनी चाहिए। नाइट्रोजन की आधी मात्रा और फास्फोरस व पोटास की पूरी मात्रा गोबर की खाद के साथ पौधे के तने के चारों तरफ रिंग या गोला बनाकर देवे और नत्रजन की आधी मात्रा फल विकास के समय सिंचाई के साथ देना लाभप्रद रहता है। खाद प्रक्रिया को एक और अधिक वैज्ञानिक स्वरूप देने के लिए गोबर की खाद आधी आधी मात्रा जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और फरवरी, मार्च तथा अप्रैल में देनी चाहिए, जिससे आपको अधिक लाभ मिलेगा। इसी प्रकार फास्फोरस और पोटास की पूरी मात्रा को चार हिस्सों में बांटकर जुलाई, नवंबर, फरवरी व अप्रैल में देनी चाहिए। इसके अलावा भूमि परीक्षण के आधार पर बोरोन, मैंगनीज तथा लोहे का छिड़काव भी पौधे के स्वस्थ एवं लाभदायक और फलदायक बनाने में लाभप्रद रहता है। खजूर के अंदर परागण है वो हाथों से कराया जाता है।
क्योंकि खजूर में नर व मादा पुष्प क्रम अलग अलग पौधों पर आते हैं। प्राकृतिक रूप से परागण हेतु खेत में आधे नर पौधे और आधा मादा पेड़ होने चाहिए, लेकिन इससे प्रति हेक्टर उपज में काफ़ी कमी आएगी। इसके लिए आप खेत के अंदर पाँच से दस परसेंट तक नर पौधों को रख सकते हैं। ये तभी होगा जब आप टिश्यू कल्चर से पौधे लो या फिर आपने जो पौधे लगाए हैं खेत के अंदर उनकी पहचान हो जाने के बाद यदि वो नर पौधा है तो उसकी उखाड़ कर उसके जगह आप दूसरा पौधा या मादा पौधा लगा सकते हैं और पाँच से दस परसेंट पौधे नर पौधे आवश्यक रखें। अब बात आती है खजूर के अंदर कीट व रोगों की रोकथाम हम कैसे करें। खजूर का जो सबसे महत्वपूर्ण रोग है वह मिथ्याकर्ण या ग्राफियोल। अन्य फलदार पौधों की अपेक्षा खजूर के वृक्ष में बीमारियों का कम प्रकोप होता है। खजूर की बीमारियों में प्रमुख ग्राफियोल या रुमट है, जो प्राय अधिक आर्द्रता की परिस्थिति में अधिक होता है। यह ग्राफियोल फिनिसिस नामक फफूंद से होता है। पत्तियों के दोनों स्तरों पर भूरे रंग के असंख्य धब्बे दिखाई पड़ते हैं। इस रोग से पूर्ण ग्रसित पत्तियां सूख जाती है। इसके नियंत्रण हेतु पत्तियों को काटकर नष्ट कर देना चाहिए और तांबे युक्त फफूंदनाशी या डाइथेन एम पैंतालीस और फाइटोलाइन दो ग्राम प्रति लीटर पानी में मिलाकर इसका छिड़काव आप रोग की रोकथाम के लिए कर सकते हैं। दूसरा जो रोग है वो है पत्ती धब्बा रोग या लीफ स्पॉट रोग या अल्टरनेरिया रोग। यह रोग अल्टरनेरिया फंगस द्वारा होता है, जिसे पत्तियों के दोनों स्तर पर अनियमित आकार के भूरे काले रंग के धब्बे हो जाते हैं। उग्र अवस्था में रोग पौधे के तने फलों को भी प्रभावित करता है। इसकी रोकथाम के लिए अधिक से अधिक प्रभावित पत्तियों को काट कर जला देना चाहिए तथा पौधे पर कार्बेंडाजिम एक ग्राम या मेनकोजेम दो ग्राम प्रति लीटर पानी में घोल बनाकर पंद्रह दिन के अंतराल तीन बार छिड़काव करना चाहिए। अब आता है फल विगलन रोग, फ्रूट रोट। गुच्छों में हवा के कम संचार व अधिक वर्षा के कारण फलों के गलने की समस्या उत्पन्न हो जाती है। गुच्छों की छटाई एवं संगाई द्वारा वायु संचार समुचित व्यवस्था करके पकने से पूर्व कार्बेंडाजिम एक ग्राम प्रति लीटर पानी में घोल बनाकर पंद्रह दिन के अंतराल पर आप छिड़काव कर सकते हैं। दीमक के नियंत्रण के लिए आप क्लोरपाइरीफॉस एक मिलीलीटर प्रति लीटर पानी में घोल बनाकर उसका छिड़काव कर सकते हैं। महत्वपूर्ण कीट है खजूर का वह स्केल कीट। खजूर का स्लग या स्केल कीट भी बहुत ही हानिकारक होता है। ये निम्फ या मादा पत्तियों का रस चूसकर क्षति पहुंचाते हैं। अधिक प्रकोप होने पर ये कीट कच्चे फलों को भी खाते हैं। इसके प्रकोप से पौधे के सामान्य विकास पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। फल छोटे रह जाते हैं, ठीक से पक नहीं पाते हैं, सूख जाते हैं। इसके नियंत्रण हेतु इस कीट से अधिक प्रभावित पत्तियों को काट कर जला देनी चाहिए तथा प्रभावित पत्तियों पर डाइमेथोएट तीस ईसी का एक मिली अथवा मोनोक्रोटोफॉस डेढ़ मिली प्रति लीटर पानी में घोल बनाकर छिड़काव करना चाहिए। फल पकने के समय वर्षा प्रारंभ हो जाने से पेड़ पर पूर्ण परिपक्वता प्राप्त करना संभव नहीं है, तथा हम फलों की तुड़ाई कैसे करें? अधिकतर जगह पर फल गुच्छों को डोका अवस्था में ही तोड़ा जाता है। कम वर्षा वाले क्षेत्रों में भी तुड़ाई प्राय डांग अवस्था में की जाती है। छुआरा बनाने के लिए भी डोका अवस्था में ही फलों को तोड़ा जाता है। फलों की तुड़ाई के बाद प्लास्टिक क्रेट में रखकर चाकू के गुच्छों से अलग करके छंटनी करनी चाहिए। फलों की छंटनी के उपरांत पैकेजिंग करके बाजार भेजना चाहिए या उपयुक्त तापक्रम पर भंडारित रखना चाहिए। पके फलों को टोकरियों में पाँच पॉइंट पाँच से सात पॉइंट दो डिग्री सेल्सियस तापमान पचासी से नब्बे प्रतिशत अपेक्षित आर्द्रता में शीतगृह में दो सप्ताह तक आप भंडारित करके रख सकते हैं। तो इस तरह आप खजूर की खेती करके बहुत ही बड़ा मुनाफा कमा सकते हैं।